नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है निखिल और फोन दर्शन की इस एपिसोड में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ आज के इस एपिसोड में मैं करने जा रहा हूँ अन्बॉक्सिंग डेल के 24 इंच के फुल एजडी मोनिटर का इस मोनिटर का जो मॉडल नमबर है वो है SE2418H तो आहिए हम इस मॉडल की फटाफट अन्बॉक्सिंग करते हैं और फिर मैं आपको और भी डीटेल्स बताऊंगा जैसा कि आप देख रहे हैं पैकेशिंग बहुत अच्छे से की गई है डेल का यह 24 इंच का मॉनिटर मैंने स्नाइप दिल समंगाया है और मुझे डिलिवरी भी टाइम नी मिल गई थी तो दोस्तों यह रहा डेल का 24 इंच का मॉनिटर और जैसे कि आप यहां देख सकते हैं यहां पर इसका मॉडल नमबर दिखा है से 24 16 H तो आये मैं आपको थो रा ग्लोजब में लाकर सपेसिसिकेशन से ठीक से दिखाता हूं यह मॉनिटर के बॉक्स का बैक पैनल है आये मैं आपको थोरा नजदीक से सब्सक्राइब कर दिखाता हूं यह डिखे यह 24 इंच का मोनिटर है यानि कि एप्रोक्स 23.8 इंचिस की इसकी साइज है इसका जो रिजोलिशन है वो फुल एजडी है 1920 वाई 1080 पिक्सेल से एट 60 हर्च इसका वाइड विएंग एंगल है 178 डिगरी यानि कि अगर आप इस मोनिटर को साइड से भी देखेंगे तो इस मोनिटर के कलर्स फिर नहीं करेंगे यह VGA और SDMI केबल को सपोर्ट करता है तो आप अपने CPU को या अपने लैपटॉप को इस मोनिटर से VGA केबल या फिर SDMI केबल के द्वारा जोर सकेंगे यही चीज़ें बाकी यहाँ पर चाइनीज और दूसरी लैंग्विजिस में दी भी है और यह मोनिटर के बैक साइड में क्या-क्या कंट्रोल्स प्रेजेंट है और क्या-क्या इंटरफेसेस हैं इसके बार में डिटेल्स दी गई है जैसे कि आप यहाँ देखेंगे यहाँ पर एक पावर कनेक्टर है यहाँ पर HDMI पोर्ट है और यहाँ पर VGA पोर्ट है यह मोनिटर का स्टैंड है और यहाँ बताया गया है कि आप वायर को कैसे यहाँ से निकाल सकते हैं देखें दोस्तों मैंने भी इसके बॉक्स को ओपन किया है और इस बॉक्स को ओपन करने के बाद देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है कि यह सब से पहली यह स्टैंड है इसकी इंस्टॉलेशन सीडी है यह देखें इसकी इंस्टॉलेशन सीडी के साथ यह इसका यूजर मैनूल है जिसमें इसा बताया है कि आप किस तरह से स्टैंड लगा सकते हैं और किस तरह से कनिक्सेंस वगरा कम्पूटर के साथ आप कर सकते हैं इसकी CD है इसमें ड्राइवर्स होंगी, of course और इस मोनिटर के साथ हमको मिलता है VGA केबल इस मोनिटर में हमको HDMI केबल साथ में नहीं मिलता है पर दोस्तों मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकी इस मोनिटर के सवाएं सप्राइब्ल प्राइब्ल सोच्टी प्राइब्ल प्राइबि पातरॉज के सवाएं सवाएं इसमें हम्हें देनली अंधार 8000 ए रोपे मिली इसमें एफ रहा प्रश्क्रीन है और और इसमें 3M हार्ड कोटिंग भी की गई है ताकि इस पर रिफ्लेक्शिन्स ना बने और यह देखिए दोस्तों यह है इसका पावर केबल अगें और यह जो है यह भी इसका स्टैंड है अब आए यह मोनिटर को बाहर निकालते है देखिए यह मोनिटर जैसे कि आप देख रहे हैं इस पर ज्यादा रिफ्लेक्शन्स नहीं आ रहे है यह इस मोनिटर का बैक साइड है और यहाँ पर सारे कनेक्शन्स दिए है यहाँ पर पावर कनेक्शन है यह देखिए पावर कनेक्शन यहाँ पर HDMI केबल कनेक्शन है और यहाँ पर VGA केबल का connection दिया गया है अब आईए इसमें फटा-फटा हम लोग stand लगाते हैं और setup करते हैं यह देखिए stand को ऐसे करके लगाना है यह इसमें पूरी तरह सेट हो चुका है बहार नहीं निकलेगा इसमें और कुछ भी एक्स्टा करने की जुरूरत नहीं है यह देखिए इस तरह से यह अंदर चला गया और यहाँ पर जब यह set हो गया तो मुझे click किया वा जाई है जिसका मत्रब है कि यह पूरी तरह से set हो चुका है तो दोस्तों यह देखिए पूरी तरह से set up करने के बाद यह रहा दिल का 24 इंच का मुनिटर अब आए इसको हम लोग CPU से केनेट करेंगे और इसको पावर केबल के साथ करनेक्शन वगरा बिठाकर हम इसको अन करके देखिए तो आए दोस्तों अब हम इसको set up करते हैं यह तो पावर केबल है पहला जो की packaging के साथ है था इसके अलावा मेरे पास एक spare HDMI केबल पढ़ा हुआ था तो मैंने ले लिया है अभी इसको connect करने के लिए इसको हलका सा उठाना होगा और यहां पर इसका एक port बना है यह पीन ऐसे ऊपर जाएगा यह पीन ऐसे ऊपर आखी नीचे और इसको हमको इसके थूर निकाहें यह और ऐसे लिए लगताते हैं यह देखिए अच्छी तरह से लग गया है यह दूस जाएंगे इसको भी हम यहां से ले जाएंगे यह देखिए अभी हमारा power cable और HDMI cable यह दोनों लग चुके हैं इसमें तो दोस्तों इस तरह से हमारा setup complete हो चुका है अब आईए system को on करते हैं और यह देखिए हमारा system अब boot हो चुका है तो आज के लिए इतना ही दोस्तों अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें क्योंकि अगले वीडियो में मैं इस monitor के बारे में और भी details लेकर आऊँगा इसके साथ मैं य आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपका दिन शुबुब